हेलो दोस्तों, तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसमें हम कुछ पहले जो ये क्वेश्चन है एच पी जी के से रिलेटेड है तो इनको देख लेते हैं। आगे आपके कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, प्रसिद्ध भूरी सिंह म्यूजियम का अनावरण किस वर्ष हुआ? तो भूरी सिंह म्यूजियम आपको पता है जिला चंबा में स्थित है ये, और इसका अनावरण यानी इनॉग्रेशन इसका नाइनटीन नाइनटीन ज़ीरो एट में हुआ था, यानी 1908 में किया गया था। तो 23 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट देख लेते हैं, इसमें पूछा है 1621 में नाहन किले तथा नाहन शहर की स्थापना किसने की थी? तो नाहन किले और शहर की स्थापना ऑप्शन डी राइट आंसर है 1621 में की थी करम प्रकाश ने। यहाँ ने यहाँ इन्होंने नाहन शहर की स्थापना की थी और राजधानी जो थी वो भी बदलकर नाहन लाई थी। ट्वेंटी फोर का डी राइट ऑप्शन है। ट्वेंटी फिफ्थ देख लेते हैं, Baba Kanshi Ram was popularly popularly known as. तो बाबा कांसी राम जो थे प्रसिद्ध रूप से जाने जाते थे। तो पहाड़ी गांधी ऑप्शन ए इसके लिए राइट आंसर है। और पहाड़ी गांधी की उपाधि बाबा कांसी राम को जो थी जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू द्वारा 11 जुलाई अठारह सौ बयासी को जन्मे गोपीपुर तहसील जो कि डाडा सिब्बा में वर्तमान में देहरा में पड़ता है, और उन्नीस सौ सैंतीस में गदरीवाला में राजनीतिक सभा में नेहरू ने जो थी बाबा कांसी राम को पहाड़ी गांधी की उपाधि दी थी। जबकि इससे 10 साल पूर्व सरोजनी नायडू ने दौलतपुर में 1927 में इन्हें पहाड़ां दी बुलबुल पदक से प्रतिपादित किया था। तो ये क्वेश्चन दोनों पूछे जाते हैं। पहाड़ी गांधी की उपाधि नेहरू ने दी थी, जबकि पहाड़ां दी बुलबुल जो है वो इनको सरोजनी नायडू द्वारा उपाधि दी गई थी। नेक्स्ट देख लेते हैं 26, इसमें पूछा है जातरू क्यांग नृत्य मुख्य रूप से निम्न में से किस क्षेत्र में परफॉर्म किया जाता है? तो ऑप्शन सी राइट आंसर है इसके लिए। किन्नौर में ये जातरू नृत्य, जातरू क्यांग नृत्य परफॉर्म किया जाता है। क्या क्यांग बाक्यांग ये दोनों तरह के नृत्य जो हैं परफॉर्म किए जाते हैं। और जो लोक नृत्य हैं इन पे हमने एक अलग से वीडियो बनाया है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है तो आपको पूरी लिस्ट दिख जाएगी, जिसमें हिमाचल से रिलेटेड जो लोक नृत्य हैं, लोकगीत हैं, उनके बारे में आप एक अलग से वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, light year is the unit of, तो इसमें पूछा है प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? ऑप्शन बी राइट आंसर है। डिस्टेंस मापने के लिए हम लाइट ईयर का यूज़ करते हैं। ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है।
और आपको पता होगा वन लाइट ईयर जो है वो nine point four six zero multiply ten raise to power fifteen metre होता है एक लाइट ईयर की value. One light year equal to nine point four six zero into ten raise to the power fifteen metres. Option B twenty के लिए सेवन के लिए राइट आंसर है। ट्वेंटी एट देख लेते हैं। Which of the following is not the name of a physical quantity. तो निम्न में से कौन सी भौतिक राशि नहीं है? तो kilogram option A right answer है, एक भौतिक राशि नहीं है। इसके अलावा इम्पल्स टाइम और मास जो है ये फिजिकल क्वांटिटीज हैं। नेक्स्ट है, विच निम्न में से कौन सी बीमारी टीकाकरण से रोकी नहीं जा सकती है? तो पोलियो, कनपेड़ा और धनुष टंकार, देख सकते हैं आप इनके नाम इंग्लिश में भी। तो ये जो हैं इनको आप प्रिवेंट कर सकते हैं वैक्सीनेशन से, जबकि डेंगू जो है ऐसा नहीं है कि आपको एक टीकाकरण, एक टीका कर दिया जाए आपका, मतलब आपको इंजेक्शन दे दिया जाए, वैक्सीनेट कर दिया जाए और उसके बाद आपको कभी भी डेंगू ना हो, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। बाकी जो बीमारियां हैं उसमें देखिए पोलियो की भी ड्रॉप्स पिलाई जाती है, वैक्सीनेट किया जाता है, मम मम्प्स की भी और टेटनस का भी आपको पता है टीका लगता है, लेकिन डेंगू जो है उसको आप वैक्सीनेशन से प्रिवेंट नहीं कर सकते। आपको पता है डेंगू के लिए आपको साफ़ सफाई रखनी होती है, पानी इकट्ठा नहीं होने देना होता जहाँ पर कि ये डेंगू के मच्छर पनप पाएँ। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मृदा को खुला करना महत्वपूर्ण है क्योंकि, तो किस लिए महत्वपूर्ण है? वह ज़्यादा हवा तथा जल को पकड़कर रखता है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है इसके लिए, थर्टी का सी राइट है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ से आपके क्वेश्चन जो है कंप्यूटर से रिलेटेड जो है स्टार्ट हो गए हैं। The file key is transformed using mathematical formula into physical location of record is in, तो कौन सा है? हैश्ड फाइल है। इसके लिए एक और हम टर्म यूज़ करते हैं जो हमारी हैश्ड फाइल ऑर्गेनाइजेशन टेक्निक होती है। इसको हम दूसरे शब्दों में डायरेक्ट फाइल ऑर्गेनाइजेशन भी बोलते हैं। आपने डायरेक्ट, इंडेक्स्ड और सीक्वेंशियल ये फाइल इनके बारे में पढ़ा होगा। तो जब हम फाइल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में देखते हैं तो टाइप्स में देखें आप फाइल ऑर्गेनाइजेशन के, सीक्वेंशियल फाइल ऑर्गेनाइजेशन ही file organisation, hashed file organisation जिसको हम डायरेक्ट फाइल ऑर्गेनाइजेशन भी बोलते हैं, इसके बाद B plus file organisation, indexed sequential access method और क्लस्टर फाइल ऑर्गेनाइजेशन।
यहाँ देख लेते हैं थोड़ा। There are two important feature of file organization. तो क्यों करते हैं हम फाइल ऑर्गेनाइजेशन? फाइल एक्टिविटी के लिए करते हैं और फाइल वोलेटिलिटी के लिए करते हैं। देख सकते हैं आप दोनों चीज़ें। File activity specify percentage of actual records which proceed in a single run और फाइल वोलेटिलिटी जो होती है addresses the property of record changes, it helps to increase the efficiency of disk design than tape. वैसे जनरली जो है हम तीन भागों में ही कैटेगराइज करते हैं फाइल ऑर्गेनाइजेशन। इसमें ये देख सकते हैं आप, तीन तरह की होती हैं जनरली। सिक्वेंशियल होती है, डायरेक्ट एक्सेस फाइल ऑर्गेनाइजेशन और indexed sequential access file organization. तो डायरेक्ट को हम हैस्ट भी पढ़ते हैं, बोलते हैं, तो हमने देखा। सिक्वेंशियल में क्या होता है, sorting and sorting in continuous block within file और टेप और disk is called sequential access. Sequential में मान लीजिए जो आपकी एक तरह से सीक्वेंस में चलना पड़ेगा, आप डायरेक्ट जो है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक नहीं पहुँच सकते। मैंने हमने पहले भी डिस्कस किया था। सिक्वेंशियल में आपका जैसे जो पुरानी आप टेप्स यूज़ करते थे, जैसे सॉन्ग सुनने के लिए मान लीजिए, तो उसमें सिक्वेंशियली आपके गाने प्ले होते थे। अगर आप फॉरवर्ड भी करते थे तो तब भी क्या होता था, आप मतलब रील जो थी वो हेड के साथ टच होके आगे जल्दी जल्दी आप फॉरवर्ड में जाती थी। लेकिन वो सिक्वेंशियल एक्सेस फाइल एक्सेस और का एक टाइप था, मतलब आपको जैसे यहाँ पे फाइल ऑन टेप और डिस्क, तो सिक्वेंशियली आपको हर टेप में हर जगह से गुजरना होगा, तभी आप नेक्स्ट पॉइंट पे पहुँचेंगे। दूसरा है आपका डायरेक्ट एक्सेस फाइल, जिसको अभी हमने <clears throat> हेस्ट भी पढ़ा। तो direct file access file is also known as random access और relative file organization. In direct access file, all records are stored in direct access storage device such as hard disk. जो हमारी सिस्टम की हार्ड डिस्क होती है उसमें direct access file organization technique जो है हम यूज़ करते हैं। और तीसरी आपकी index sequential access for organization. तो आपका index sequential access file combine both sequential file and indirect file organization. जो आपका डायरेक्ट होता है और सिक्वेंशियल होता है, तो, तो इंडेक्स्ड सिक्वेंशियल एक्सेस ऑर्गेनाइजेशन में आप दोनों का यूज़ करते हैं एक साथ। तो ये थोड़ा सा इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Manager salary details are hidden from the employee, this is. तो मैनेजर की सैलरी की डिटेल जो है एम्प्लॉयज़ से छुपी होती है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? तो यह एक्सटर्नल लेवल डेटा हाइडिंग। तो इसको हम बाहरी स्तर डेटा गोपन बोलते हैं। तो डेटा हाइडिंग की जाती है एक्सटर्नल लेवल पे।
नेक्स्ट है which of the following is not a product matrix. तो इनमें से कौन सी एक प्रोडक्ट मैट्रिक्स नहीं है? Size, size, reliability, functionality, productivity. 82 का डी राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट है the convergence of which of the following method in sensitive to starting value, method is sensitive to starting value. तो न्यूटन रैप्सन मेथड है। तो चलिए नाम आ गया तो देख लेते हैं ये होता क्या है। The Newton Raphson method, also known as Newton's method, is a way to quickly find a good approximation for the root of a real valued function, that is fx equal to 0. It uses the idea that a continuous and a differentiable function can be approximated by a straight line tangent to it. यहाँ कुछ ज़्यादा ही टफ क्वेश्चन पूछ लिए हैं। नेक्स्ट देखता है, देखते हैं। It is possible to display picture that is image in HTML specification by using the tag. तो हमने ये पहले भी डिस्कस किया है। IMG SRC equal to picture file जो है इसका हम यूज़ करेंगे तो IMG होगा और SRC का यूज़ जो है SRC वहाँ पे लिखा होना चाहिए इक्वल टू, और आगे जो भी पिक्चर का पिक्चर होगी, पिक्चर फाइल होगी, ये कई बार आप इसमें आपको ये भी दिया होता है A B C dot J P G B N G dot, ऐसा भी एग्जाम्पल दे दिया होता है। तो ये राइट है, मतलब आपने ये देखना कि I M G tag का यूज़ हुआ है और उसके अंदर एस आर सी का यूज़ हुआ है, तो ये वो जो है H T M L specification के लिए में तो वो ठीक है, मतलब उसका यूज़ अगर हुआ है तो ऑप्शन ठीक होगा। नेक्स्ट देखते हैं 85, इसमें पूछा गया है, इसको हम फिल करेंगे कंट्रोल से। Controls are interactive objects that you place in dialog boxes और other windows to carry out user actions. तो कंट्रोल्स क्या होते हैं? इंटरेक्टिव ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिनको आप प्लेस कर सकते हैं डायलॉग बॉक्सेस में, और किस लिए? यूज़र के एक्शंस के लिए, बॉक्सेस में और अदर विंडोज़ में, to carry out user actions. 85 का ए राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट है 86, इसमें देख लेते हैं क्या पूछा है। इसमें पूछा है dash dash is the process of recreating a design by analysing a final product. तो रिवर्स इंजीनियरिंग इसके लिए राइट ऑप्शन है। रिवर्स इंजीनियरिंग आपकी प्रोसेस होती है बाय रिक्रिएटिंग, आपको फिर से क्रिएट करने होते हैं डिज़ाइन, और बाय एनालाइजिंग और एनालाइज करने होते हैं अ फाइनल प्रोडक्ट, फाइनल प्रोडक्ट को एनालाइज करने के लिए। नेक्स्ट है 87, The sub categories of orthographic projections are, तो सब कैटेगरीज होती हैं ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन की। ऑप्शन सी आइसोमेट्रिक, डायामेट्रिक और trimetric. Option C right answer है। Sub categories of orthographic projections are isometric, diametric और ट्रायमेट्रिक। 87 का सी राइट ऑप्शन है। 88 देख लेते हैं, which of the following is a component of an expert system. तो एक्सपर्ट सिस्टम का कंपोनेंट क्या है? ऑल ऑफ द अबव जो है राइट ऑप्शन है। एक्सपांशन मॉड्यूल, नॉलेज बेस और इन्फेरेंस इंजन, ये सारे ही जो हैं एक्सपर्ट सिस्टम के कंपोनेंट हैं। 88 का डी राइट ऑप्शन है। 89 देख लेते हैं, error reports are examples of, जो एरर रिपोर्ट्स आती हैं उनको हम एक्सेप्शन रिपोर्ट्स बोलते हैं। तो जब हम कोई लैंग्वेज में प्रोग्राम लिखते हैं तो उसमें आपको एरर रिपोर्ट्स देखने को मिलती है कई बार, तो उनको हम एक्सेप्शन रिपोर्ट्स के नाम से जानते हैं। 89 का ए राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट है मल्टी प्रोग्रामिंग सिस्टम्स के बारे में पूछा है। तो मल्टी प्रोग्रामिंग सिस्टम्स क्या होते हैं? Execute more than one job in the same time period. Multi programming से ही पता चल रहा है एक से ज़्यादा प्रोग्रामिंग सिस्टम्स जो करता है तो उसमें एग्जीक्यूट की जाती हैं एक से ज़्यादा जॉब, या कई बार जॉब की जगह प्रोसेसेस भी लिखा होता है, execute more than one processes in the same time period. तो ऑप्शन सी 90 के लिए राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट पूछा गया है इसमें वर्चुअल मेमोरी इज, तो वर्चुअल मेमोरी क्या है? An illusion of extremely large main memory. Illusion है मतलब वर्चुअल से ही पता चल रहा है, रियल और वर्चुअल दो चीज़ें होती हैं। रियल जो रियलिटी में होती है, वर्चुअल जो सिर्फ सोची जाती है या आपकी सोच है, या इधर इल्यूजन इसको एक वर्ड दिया है, an illusion of extremely large main memory. तो मेन मेमोरी जो है आपकी रैम कहलाती है, प्राइमरी मेमोरी, तो उसका एक इल्यूजन जो है उसको हम वर्चुअल मेमोरी के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है, मतलब वर्चुअल मेमोरी की डेफिनेशन है। नेक्स्ट है L R U page replacement policy is, तो एल आर यू क्या होता है? Least recently used, least recently used याद रखेंगे आप फुल फॉर्म को। नेक्स्ट है 93, 93 का इसमें पूछा गया है which of the following below is a loop back IP address. तो लूप बैक आईपी एड्रेस आपका 127.001 है। और आईपी एड्रेसेस के बारे में हमने पिछले वीडियोस में भी पढ़ा था। प्राइवेट आईपी एड्रेसेस आपके 192.168 से स्टार्ट होते हैं। ये वो क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया था और लूप बैक आईपी एड्रेसेस वाला मैंने तो पहली बार ही देखा जितने भी हमने डिस्कस किए हैं क्वेश्चंस पेपर पर, फिर भी आप याद रखेंगे क्योंकि ये जो है <clears throat> ये क्वेश्चन का आंसर, मतलब क्वेश्चन यही होगा, इसका आंसर हमेशा यही होगा और इसी तरह से पूछा जाएगा, तो अच्छा होगा अगर आप इसको याद ही कर लें। लूप बैक आईपी एड्रेसेस जब भी पूछा जाएगा तो 127.0.0.1, ऑप्शन डी 93 के लिए राइट आंसर है। 94 देख लेते हैं। Transport layer of OSI model lies between network layer and, कौन सी लेयर में आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर होती है, किन दो लेयरों के बीच में? तो आपको पता है फिजिकल लेयर सबसे नीचे की लेयर होती है, उसके बाद data link layer, network layer और उसके बाद आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर आती है, और उसके ऊपर आपकी सेशन लेयर आती है। तो सेशन और नेटवर्क, आपकी जो नेटवर्क और सेशन के बीच है वो आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर होती है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। मैं एक बार फिर बता दूं, प्रेजेंटेशन लेयर, उसके बाद डेटा लिंक लेयर, उसके बाद नेटवर्क लेयर, फिर ट्रांसपोर्ट लेयर, फिर सेशन लेयर, फिर प्रेजेंटेशन लेयर और लास्ट होती है टॉप की आपकी एप्लीकेशन लेयर। तो ये सात लेयर होती हैं आपकी ओएसआई मॉडल्स में, हमने पहले भी डिस्कस किया था। और ओएसआई मॉडल से आपको दो क्वेश्चन तो कम से कम देखने को मिल ही जाएंगे, कई बार तीन क्वेश्चन भी देखने को मिल जाते हैं एग्जाम में, तो उसको आप डिटेल में डिस्कस करें, मतलब देखें। हम भी आगे उसको बार बार जैसे जैसे क्वेश्चन आते रहेंगे तो हम उसको डिटेल में देखते रहेंगे, ताकि जो है बार बार देखने से आपको याद हो जाए कि उनकी वर्किंग क्या है। नेक्स्ट है what is the size of an IP addresses. तो आईपी एड्रेस का साइज क्या होता है, थोड़ा सा क्वेश्चन क्लियर नहीं किया गया है। जो जनरली हम I P V four I P addresses use करते हैं उसका तो 32 बिट ही है, और जो हम I P V six use करते हैं कहीं कहीं पे, जो जनरली तो ये यूज़ नहीं होते, तो उनका I P addresses आपको 128 बिट भी देखने को मिलेगा, लेकिन I P V four के मामले में 32 बिट ही होगा। थोड़ा सा क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर कर दिया होता है कि size of I P V I P address in I P V four या I P V six के हिसाब से पूछा होता तो ज़्यादा क्लियर होता। ऐसे थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है क्वेश्चन में, लेकिन I P V four का आपका 32 बिट है, जबकि I P V six के लिए 128 बिट है। तो इसके लिए भी हमने I P V four और सिक्स के लिए एक टेबल देखा था I P addresses से। आगे भी क्वेश्चन आएंगे तो हम वैसे उनको बार बार देखते रहेंगे। नेक्स्ट है what is the network I D for a computer whose I P address is 190, 148, 64 और 23। तो नेटवर्क आईडी क्या होगी? तो आईपी एड्रेसेस में जो दो पहले ब्लॉक होते हैं आपके, जैसे 190 और 148, ये आपकी नेटवर्क आईडी होती है इसमें। तो 190.148, 148 जो है आईपी एड्रेसेस में नेटवर्क आईडी है। तो 96 का भी राइट आंसर है। 97 देख लेते हैं, इसमें पूछा गया है which of the following protocol is suited for email retrieval. तो ईमेल रिट्रीवल के लिए आपके दोनों ये ए और बी यूज़ किए जाते हैं।
इसके अलावा एक एस एम टी पी भी होता है। तो पॉप थ्री की पहले फुल फॉर्म देख लेते हैं। पॉप थ्री का मतलब होता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल और वर्जन है ये थ्री, पी ओ पी है मतलब पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, वर्जन इसका थ्री है। Is a standard mail protocol use to receive email from a remote server to local email client. और पीओपी हमको अलाउ करता है कि हम ईमेल मैसेज को अपने लोकल कंप्यूटर, जो कंप्यूटर हम यूज़ कर रहे हैं उस पर डाउनलोड कर सकें और उसको पढ़ सकें। और कई बार आपसे बाय डिफ़ॉल्ट जो P O P three protocol work करते हैं वो किस दो पोर्ट पे, पीओपी आपका पीओपी थ्री पे आप जो वर्क करता है प्रोटोकॉल वो सिर्फ दो ही पोर्ट्स पे वर्क करता है। तो कौन-कौन से पोर्ट नंबर भी आपको मैं बता देता हूँ। पोर्ट वन वन ज़ीरो यानी पोर्ट एक सौ दस पर, जिसमें नॉन एनक्रिप्टेड पोर्ट होता है ये, और पोर्ट नाइन नाइन फाइव यानी नौ सौ पचानवे पर। तो दो पोर्ट आप याद रखेंगे पॉप, पॉप थ्री में, पोर्ट एक सौ दस और पोर्ट नौ सौ पचपन। एक सौ दस जो है नॉन एनक्रिप्टेड पोर्ट होता है। नेक्स्ट देखते हैं हम I M A P यहाँ पे लिखा गया है। इसका मतलब होता है internet message access protocol, I M A P internet message access protocol. तो ये भी एक ईमेल प्रोटोकॉल, मतलब the internet message access protocol is a mail protocol used for accessing mail on a remote web server from a local client. और I M A P और P O P are the two most commonly used internet mail protocol for retrieving email. तो ईमेल रिट्रीव करने के लिए पॉप थ्री और I M A P जो हैं ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं प्रोटोकॉल हैं। और I am के पे भी आपके दो प्रोटोकॉल मिलेंगे आपको, दो पोर्ट मिलेंगे आपको I M A P में। तो उसमें था एक सौ दस और नौ सौ पचानवे, और इसमें होगा वन फोर थ्री, एक सौ तैंतालीस और नौ सौ तिरानवे यानी double nine nine, double nine three. तो दो पोर्ट इसमें भी हैं जो हम यूज़ करते हैं। और इसके बाद मैंने एक और चीज़ बताई थी आपको, एस एम टी पी, ये भी ईमेल के लिए सिंपल, इसका फुल फॉर्म होती है एस एम टी पी की, सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो ये स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल होता है सेंड करने के लिए email across the internet. By default the S M T P protocol works on three ports, और ये तीन पोर्ट पे यूज़ करता है आपका एस एम टी पी, बाकी ये दो दो पोर्ट पे का यूज़ करते हैं। तो उसमें पोर्ट ट्वेंटी फाइव है, पोर्ट ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव यानी टू फाइव टू फाइव है, और पोर्ट फोर सिक्स फाइव। तो ये तीन पोर्ट्स का यूज़ करते हैं, बाकी ये दोनों जो हैं दो दो पोर्ट्स का यूज़ करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन भी है। Base ten base five, ten base two, ten base T are the types of, तो ये क्या है? ये ईथरनेट के टाइप हैं। तो ईथरनेट क्या है? Ethernet is primarily a standard communication protocol use to create LAN network. जो आपके लोकल एरिया नेटवर्क होते हैं उस नेटवर्क को क्रिएट करने के लिए आप ईथरनेट का यूज़ करते हैं। और ईथरनेट क्या करता है? केबल्स का यूज़ करता है डाटा को रिसीव करने के लिए और ट्रांसमिट करने के लिए। This facilitates network communicate between two or more different types of network cable such as from copper to fibre optics and vice versa. मतलब कॉपर से फाइबर और फाइबर से कॉपर दोनों तरफ करता है ये। ये देख सकते हैं आप। As mentioned Ethernet network is use to create local area network and connect multiple computer और other devices such as printer, scanner and so on. तो कंप्यूटर्स को की नेटवर्किंग, ईथरनेट नेटवर्क क्या होता है? कंप्यूटर्स की नेटवर्किंग हो सकती है उसमें, या प्रिंटर्स की होती है, स्कैनर की हो सकती है, सबकी हो सकती है इन अ वाइड नेटवर्क। और ये किस तरीके से होगी? तारों के माध्यम से। This is done with the help of fibre optics cable. Generally fibre optics cable इसमें यूज़ की जाती है। वाइल इन वायरलेस नेटवर्किंग, तो वायरलेस नेटवर्क में भी अगर ईथरनेट का यूज़ करना है, it is done through wireless network technology. और various type of Ethernet networks देख सकते हैं आप। Fast Ethernet, gigabit Ethernet, ten gigabit Ethernet, switch Ethernet, तो ये कुछ इनके टाइप हैं, तो ये भी ध्यान रखेंगे आप। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेयर करते रहिए और लिंक जो है वीडियो का उसको भी आगे सेंड करिए ताकि आपके नोन, आपके कॉन्टैक्ट्स में हैं जो लोग, वो भी इसको वीडियो को देख पाएँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर पाएँ। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।